हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी जो तैयारी है वो भी अच्छी चल रही होगी। उसी के साथ लेके आ गया हूँ एक लेटेस्ट न्यू वैकेंसीज, एक लेटेस्ट न्यू वीडियो के साथ। और तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जैसे कि साहित्य अकेडमी की रिक्रूटमेंट ऑलरेडी आउट हो चुकी है, जैसे कि आप सभी को मालूम भी होगा, जिसमें काफ़ी सारी various group B group C post पर रिक्रूटमेंट है। तो जिसमें आपको इसके लिए आपको ऑफलाइन आवेदन देना है और अच्छी अच्छी वैकेंसीज ऑफलाइन और ऑनलाइन सेक्शन की अपडेट्स पाने के लिए चैनल को क्या कर लेना है, सब्सक्राइब जो हमेशा मैं हर वीडियो में कहता हूँ, तो सब्सक्राइब करके शेयर कर देना और लाइक करना इस वीडियो को, जिससे कि हमारा को अच्छी लगे। जितनी भी हमने मेहनत करी इस वीडियो में आपको थोड़ी भी मेहनत को काम आ सके। तो जो कि इसके एप्लीकेशन है छः जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं, पाँच फरवरी दो हज़ार चौबीस की अंतिम तिथि है वैकेंसी की एप्लीकेशन की। ऑफलाइन आवेदन देना है आपको इस रिक्रूटमेंट के लिए, जिसमें से आपकी पब्लिकेशन असिस्टेंट की एक पोस्ट है, सेल्स असिस्टेंट की दो पोस्ट हैं, टेक्निकल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, प्रूफ रीडर की एक पोस्ट है, रिसेप्शनिस्ट की एक पोस्ट है, जूनियर क्लर्क की दो पोस्ट है, मल्टीटास्किंग स्टाफ की दो पोस्ट है। अच्छी बात यह है कि इसकी डिटेल नोटिफिकेशन एवरीथिंग फॉर्म की पीडीएफ भी आपको दिखाऊंगा, ये आपको यहाँ पर वेबसाइट में मिल जाएगी, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और वैकेंसी अच्छी खासी है और अच्छी बात यह है कि न्यू दिल्ली की जॉब लोकेशन है और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर आता है और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जितने भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। चलते हैं फॉर्म फिलअप किस तरीके से करना है। पहले तो ये फॉर्म की पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी मैं आपको ये बता देता हूँ। आपको ये फॉर्म की पीडीएफ आप तो एक डायरेक्टली वेबसाइट के लिंक से डाउनलोड कर सकते हो, अदरवाइज़ आप मैं लिंक भी दे दूँगा व्हाट्सएप ग्रुप का, वहाँ पर आप या फिर टेलीग्राम ग्रुप का, वहाँ से आप ले सकते हो इसकी फॉर्म की PDF. First of all PDF मिलने के बाद आपको उसका प्रिंट आउट निकलवाना है। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद आपको फिल करना है। ये address first of all note down कर देना, क्योंकि इसी एड्रेस पर आपको अपना लिफाफा बाय पोस्ट के थ्रू सेंड करना है। तो बात करते हैं किस तरीके से अपना फॉर्म है। बेसिक सा फॉर्म है, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें देनी होगी। तो वहीं जैसे कि आपको देखा गया है कि सेल्फ अटैच फोटोग्राफ आपको यहाँ पेस्ट करनी है। आप अपनी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ पेस्ट करने के बाद अपने क्रॉस सिग्नेचर कर दोगे, आधे साइन फोटो पे और आधे साइन आपके फॉर्म पे आने चाहिए। ये फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको बात बता दी। वहीं बात करते हैं फॉर्म को कैपिटल लेटर्स में ब्लू पेन के साथ फिल करना है, नीट एंड क्लीन बिना गलती के साथ। और एम टी एस आप अगर एम टी एस के लिए फिल कर रहे हो तो एम टी एस आपको अच्छे तरीके से फिल करना है। मैं आपको एज जस्ट एग्जांपल्स बता रहा हूँ। लोकेशंस कौन सी प्रेफरेंस है जो कि ऑलमोस्ट न्यू दिल्ली की है, तो न्यू दिल्ली की सारी पोस्ट ऑफ लोकेशंस है। आप अपना नाम डाल सकते हो, फादर्स नेम, अपनी डेट ऑफ बर्थ जो कि टेंथ मार्कशीट पे लिखी हुई है, अपनी एज एज काउंट कर सकते हो। फॉर्म की जो लास्ट डेट है पाँच फरवरी है। अपना गूगल पे जाओगे एज कैलकुलेटर आता है, तो अपनी फॉर्म की जो लास्ट डेट है पाँच फरवरी और जिसकी भी जो डेट ऑफ बर्थ है वो डालोगे तो आपके ईयर्स मंथ्स एंड डेज निकल जाएंगे। इसको डाटा को फिल कर लेना है। कैटेगरी वाइज आप देख सकते हो, नेशनैलिटी आपकी इंडियंस है, कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस आपका जो भी है, हाउस नंबर से लेकर pin code, state, everything, mobile number और ईमेल, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिखना ज़रूर। वहीं बात करते हैं अपनी क्वालिफिकेशंस पर, तो आपने जैसे टेंथ पास करी है, कौन सी बोर्ड से करी है, किसी ने यूपी से करी होगी, किसी ने दिल्ली से सीबीएसई से करी होगी, तो वो अपना यहाँ पे बोर्ड लिखेंगे। कौन से ईयर में पास करी थी, दो हज़ार उन्नीस में पास करी थी। कौन कौन से सब्जेक्ट थे, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस। कितने परसेंट थे, साठ परसेंट थे। जो भी जिसका भी है अपने अनुसार लिख सकता है।
एज ए एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ 2021 जो जो सब्जेक्ट्स थे ट्वेल्थ में एट्टी परसेंट ऐसे। अपना ग्रेजुएशन की भी है तो वो भी थर्ड नंबर के कॉलम में आपको फिल कर सकते हो। जो कि जो पोस्ट वाइज है आपकी अलग अलग क्वालिफिकेशंस आपको मांगी गई हैं। Knowledge of computer application yes आप लिख सकते हो अगर आपको है नॉलेज है कंप्यूटर वगैरह चलाने की। टाइपिंग शॉर्ट हैंड जो ऑलमोस्ट काफ़ी लोगों को पता भी होती है उनकी स्पीड वगैरह क्या होती है, तो जिसमें भी हिंदी में है इंग्लिश में है वो आप अपना यहाँ पर मेंशन कर सकते हो किस लैंग्वेज में आपको अपना शॉर्ट हैंड और टाइपिंग टेस्ट देना है। अपना डिग्री वगैरह आपने कुछ डिप्लोमा वगैरह कर रखा है तो उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर लगा सकते हो। और बताऊँगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको इस फॉर्म की पीडीएफ, इसके फॉर्म के प्रिंटआउट के पीछे लगाने हैं। कोई एक्सपीरियंस वगैरह है, कहीं काम वगैरह कर रखा है तो उसका नाम, संगठन का नाम, किस पोस्ट पर थे, किस समय तक थे, कितनी सैलरी मिलती थी और कौन कौन से काम आपको करने पड़ते थे, ये आपको यहाँ पर डाटा मेंशन कर देना है। तो कुछ ये सारी चीज़ें थी। और कौन कौन सी लैंग्वेजेस जानते हो वो यहाँ पर लिख सकते हो, हिंदी, इंग्लिश या फिर वट जो भी आपको अच्छी आती हो वो लिख सकते हो। तो ये सारी जो डिटेल्स है first second third fourth eighteen section में जो वो गई है, इसमें आप सब नो नो पिल क्लिक कर सकते हो, क्योंकि मैं आपको एक बार हिंदी मीनिंग भी बता देता हूँ। आगे आपके have you ever been convicted in court of law का आपके कोई केस कोर्ट केस चल रहा है, क्या पर आपके पास कोई डिपार्टमेंटल इंक्वायरी चल रही है तो येस कर सकते हो, वैसे तो नो करोगे क्योंकि फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं और कोई भी परेशानी नहीं होगी मेरे हिसाब से। कोई आउट ऑप्शन एग्जामिनेशन बॉडी मतलब किसी एग्जामिनेशन के द्वारा आपको रिजेक्ट किया गया है वो आप लिख सकते हो येस या नो। और कहीं से आपने रेजिग्नेशन डिस्चार्ज किया या फिर डिसमिस किए गए हो या येस या नो। बाकी जो इतनी फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं सब में नो नो फिल करके अपना फॉर्म को कंप्लीट करेंगे। बाकी डिक्लेरेशन डालेंगे, डेट एंड प्लेस डाल के अपना क्रॉस अपना सिग्नेचर कर देंगे जो भी अपने कैंडिडेट्स हैं। तो इसी के साथ आपका फॉर्म की पीडीएफ कंप्लीट हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में है, जो भी कंफर्टेबल है उसको फिलअप कर सकता है। अब बात करते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको इसके पीछे लगाने हैं। इसके पीछे आपको फर्स्ट ऑफ ऑल लगाना होगा अपनी जो भी है आधार कार्ड, उसके बाद आपकी आती है एजुकेशन क्वालिफिकेशन जिसमें आपकी टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, अगर किसी पोस्ट में ग्रेजुएशन मांगी गई तो ग्रेजुएशन की लगाना, वहीं कास्ट सर्टिफिकेट जो भी जनरल वाले हैं उनके लिए नहीं मांगा जाता, ओबीसी वाले, एससी एसटी वाले और ईडब्ल्यूएस वाले अपना लगाना। और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगा सकते हो, कहीं काम वगैरह किया हो एक साल दो साल का तो वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगा सकते हो। और जो बेसिक से डॉक्यूमेंट्स होते हैं यही होते हैं, आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हो। अपना जो एनवलप के थ्रू आपको जो बाय पोस्ट इस तरीके से एक एनवलप मिलेगा, आप अपना स्टेशनरी से परचेस कर सकते हो। यहाँ पर टू डाल के अपना जो एड्रेस है ये दिख रहा होगा, इसको यहाँ पर पेस्ट कर देना होगा अपना मेन एनवलप पर, और फ्रॉम डाल के अपना इस तरीके से एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ, अपना जो घर का एड्रेस यहाँ पर डाल देना। और इसको स्पीड पोस्ट वगैरह आप अपना कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगे, और आपको फटाफट अपना पाँच फरवरी से पहले पहले आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। बाकी पोस्ट भी अच्छी खासी है जो कि जूनियर असिस्टेंट और एमटीएस की पोस्ट है। ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगा फटाफट आपका, इसमें काफ़ी कम लोगों को पता है रिक्रूटमेंट, और इसका सिलेक्शन भी काफ़ी अच्छे तरीके से कराया जाएगा। तो मैं बता दूंगा किस तरीके से आपको सारी जानकारी आपको चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। And thanks for watching this video.